बेदिया मेडिकल कॉलेज में नर्जिंग स्टाफ के साथ मारपीट की घटना के बाद प्रदेश के कई अस्पतालों में काम करने वाले करमचारी नाराज हैं क्योंकि अभी तक मामले में किसी विदोशी के खिलाफ कोई कारवाई नहीं हुई है इसी को लेकर नालंदा के विम्स पावापुरी के नर्सिंग करमचारियों ने काला बिला लगा कर कार्य सेवा देकर विरोज जताया इस दोरा नर्सिंग स्टाफ विम्स के OPD परिसर में कारा बिला लगा कर सांकेतिक रूप से अपना विरोज जताया नर्सिंग करमचारियों का कहना है कि बेतिया मेडिकल कॉलेज में MBBS के कुछ इंटर्ण शात्रों ने On Duty नर्सिंग स्टाफ के उपर जान लेवा हमला किया था जिससे अब दूसरे इस्पदालों में काम करने वाले स्टाफ भी खुद को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं लोग भी वही चाहते कि उनका इंटर्ण सिप्रद कर दिया जाए ताकि बाद में लोग और भी गुंडा गर्दी करके आगे ना बढ़े उन लोग को सबक मिले कि हां आखिर हम यह लड़ाय कर रहे हैं पढ़ने के लिए हैं यह किना कि लड़ने के लिए हैं मेडिकल कॉलेज में करंचारी और नर्से के साथ मार पिद के घटना हुई है जिसके विरोध शरू आ मोग काला भिल्ला लगा करて कैसी आपसी में यह पेशेंट को ले करके इसमें काम को ले करके ड्यूटी को ले करके इसलिए वहाँ पे बहुत ज़्यादा मार्पिट हुई कुछ लोग तो आई सिवे भरती है कुछ लोगों को रेफर भी करना पढ़ा तो क्या करवाई किया गया है सरकार के दौरा या परशासन के दौरा अभी तक कोई करवाई नह कि मैं क्या नाम है अंजुक मारी आप लोगों कि दिल्ला लगा कर रहे हैं मतलब आपको क्या कहना है इस ब्रोट गवारे में हम लोग को की ऐसे वहां का जो एड्मिस्टेशन है बेतिया का जो थोड़ा सा परशासनिक करवाई ना करते हैं इंटरन लोग पर और थोड़ा सा आ, स्टाप लोग नीचे कटोगरिका जो सिष्टर लोग होते हैं करमचारी लोग होते हैं उनको बार-बार सї करते हैं लिसलिए भवी में ऐसा घतना ना हो कि जिसमें हम लोग आगे वही चारवाई उन proposal क向ड़र करते हुए इसलिए भवी में ऐसा घटना ना हो तूटाहकी निखें की तूट्रताहा Iline過來 मत्री से मांग करते हैं मुक मनत्री से रहां कर्ते हैं कि हम लोग को बुड़े अंजाम में क्यों हर दल्दल में हर भार ठकेला जाता और मुझे बढर पर रहते हुए भी हम लोग को इस तरह से इंटर्ण लोग डॉक्टर लोग क्यों ऐसे करते हैं तो नर्ष्र लोग दो वार्ष करोना काल में इतना शंघर्ष करके अपनी लाइफ को जो कि मैं डाल करके मदद के फिर भी सरकार आप पर ध्यान नहीं दे रही है जो कि सिष्टर लोग टुवंटीफोर अवरली यहां रहते हैं डॉक्टर लोग तो डायरेक्शन देते हैं चले जाते हैं सिष्टर लोग ब्रदर लोग भी गाल है जो आईशू में भरती है दरसल किसी भी अस्पताल में काम कर रहे करमचारी की सुरक्षा के जिम्यदारी अस्पताल प्रबंदन और इस्थानिय पुलिस की होती है बताया जा रहा है कि बेतिया मेडिकल कॉलेज में हुए हमले में दो महिला नर्सिंग स्टाफ समेथ कुछ नौ लोग गंभीर रुपसे जखमी हुए हैं जिन में से तीन नर्सिंग स्टाफ अभी भी आईसी ओं में जिंदगी और मौत से जूज रहे हैं ऐसे में दूसरे मेडिकल कॉलेजों के स्टाफ में भी डर का माहौल है उनका कहना है कि इस प्रकार की घटना दुबारा किसी दूसरे संस्थान में न हो इसके लिए दोश्यों को सक्त से सक्त कारवाई होनी चाहिए पंजाब के स्ट्री टीवी के लिए नालंदा से मुहम्मद महमूद आलम की रिपूर हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद